लेटेस्ट News के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूज़ अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने कहा कि कोरोना वायरस महामारी को रोकने के लिए भारत लगातार आक्रामक होकर काम करे। WHO के इमरजेंसी हेल्थ प्रोग्राम के Executive Director माइक रेयान ने स्विट्जरलैंड के जनेवा में 23 मार्च को प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारत को लेकर सीधे बात की। इससे पहले रेयान ने दुनिया भर में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण पर कहा था कि सिर्फ लॉकडाउन से इस वायरस को खत्म नहीं किया जा सकता। माइक रेयान ने कहा, भारत चीन की तरह काफी बड़ा और घनी आबादी वाला देश है। इस महामारी कोरोना वायरस का भविष्य काफी हद तक इस बात पर निर्भर करेगा कि काफी बड़े क्षेत्रफल और बेहद घनी आबादी वाले देश में क्या होता है। उन्होंने कहा कि यह बहुत अधिक जरूरी है कि भारत लगातार आक्रामक होकर कार्यवाही करे। भारत सार्वजनिक स्वास्थ्य और समाज के स्तर पर इस बीमारी को रोकने के लिए काम करे। उन्होंने इस बात का भी उल्लेख किया है कि भारत ने स्मॉल पॉक्स और पोलियो को मिटाने में दुनिया को रास्ता दिखाया और वैक्सीनेशन को लेकर काफी बड़ा काम किया है। माइक रेयान ने कहा कि सिविल सोसाइटी और कम्युनिटी संगठित होकर काम करे तो भारत के पास काफी अधिक क्षमता है। उन्होंने कहा कि इस महामारी को लेकर कोई आसान तरीका नहीं है, कड़े मेहनत की जरूरत है और तुरंत काम करने की आवश्यकता। यह काफी अधिक जरूरी है कि भारत जैसे देश नेतृत्व करे, दुनिया को रास्ता दिखाए कि क्या किया जा सकता है और उन्होंने पहले क्या किया है।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.